दोस्तों, आज के इस शानदार वीडियो में हम लोग रैंक और इंडेक्स वाले क्वेश्चंस करेंगे और ये जो वीडियो है इसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि हमारा जून मंथ हो गया, जुलाई हो गया, अगस्त हो गया, सितंबर हो गया और अक्टूबर, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर महीने के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रैंक और इंडेक्स वाले, जो मुझे लगते हैं कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उनका फटाफट से रिवीजन करेंगे। तो इसमें हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। दोस्तों, जैसा कि आपको, आप सभी को पता होगा, ये सारे क्वेश्चन डिटेल में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इस वजह से अगर आपको इसका आंसर पता हो तो आप लोग भी साथ ही साथ में आंसर देते हुए चलना। पहला प्रश्न देखो क्या बना है कि हाल ही में, यानी कि ये पहले हम शुरू करना है जुलाई महीने से, तो जुलाई का ये क्वेश्चन है, जुलाई मंथ का ये क्वेश्चन है। अब इसमें क्या है कि global education monitoring report, global education monitoring report किसके द्वारा जारी की गई है? तो आंसर इसका अगर आपको पता है आंसर भी लिखकर बता दीजिए। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर आप भूल गए हैं तो आपको रिवीजन करने की ज़रूरत है, यूनेस्को इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। यूनेस्को ने हाल ही में ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट को लॉन्च किया है। इसमें आप देख सकते हैं ये रहा यूनेस्को, जिसने इस ग्लोबल एजुकेशन मॉनिटरिंग रिपोर्ट को हाल ही में पब्लिश किया है। इसके बाद में अगर, अगर इस रिपोर्ट के संस्करण की बात करी जाए तो यूनेस्को ने इस रिपोर्ट के चौथे संस्करण को हाल ही में जारी किया है। यूनेस्को के बारे में जान लेते हैं। यूनेस्को का फुल फॉर्म एग्जाम में अगर पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा United Nations Educational Scientific and Culture Organisation. इसका जो हेडक्वार्टर है ये पेरिस फ्रांस में स्थित है, जो कि इस समय न्यूज़ में भी चल रहा है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि global e waste monitor 2020, global e waste monitor 2020 report हाल ही में किसके द्वारा जारी की गई है? जो ई वेस्ट होता है आपको बता दूं, जैसे कि हमारा जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं ख़राब हो जाने पर वो ई वेस्ट में कन्वर्ट हो जाती हैं। जैसे कि हमारा मोबाइल ख़राब हो जाने पर वो ई वेस्ट हो जाएगा, हमारा टीवी ख़राब हो जाने पर वो ई वेस्ट हो जाएगा। तो पूरे ग्लोबल लेवल पर एक बहुत बड़ी समस्या है ई वेस्ट। तो इसको लेकर ये जो रिपोर्ट है इसको हाल ही में यूनाइटेड नेशंस यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी की गई है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप एक फोटो देख सकते हैं, global e waste, global e waste monitor 2020। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ा ई वेस्ट आपको यहाँ पर दिख रहा होगा और इस रिपोर्ट को हाल ही में यूनाइटेड नेशंस यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी किया गया है।
अब इसमें पूछा जा सकता है कि भारत की रैंक क्या है, तो global e waste monitor report 2020 के अनुसार ई वेस्ट के मामले में, ई वेस्ट के मामले में भारत कौन से स्थान पर आया है? तो आंसर हो जाएगा कि इस मामले में भारत तीसरे स्थान पर आता है। पूरी दुनिया में जितना भी ई वेस्ट है उस मामले में भारत जो है, भारत जो है ये तीसरे स्थान पर आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारत जो है तीसरे स्थान पर आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारत जो है ये तीसरे स्थान पर आता है ग्लोबल ई वेस्ट के मामले में। अब इसमें देखो टॉप के तीन देश कौन-कौन से हैं। पहले स्थान पर आता है देश चाइना। चाइना में सबसे ज़्यादा ई वेस्ट है 10.1 मिलियन टन्स। यूएसए दूसरे स्थान पर है, इंडिया यहाँ पर तीसरे स्थान पर आता है। देखो अभी एक रिसेंट में यूपी पीसीएस का एग्जाम जो हुआ था उसमें ये वाला प्रश्न पूछा भी जा चुका है। क्वेश्चन बनेगा कि वर्ष 2019 में पूरे विश्व के अंदर में कितने मिलियन टन ई वेस्ट डंप किया गया है? तो आंसर हो जाएगा 53.6 मिलियन टन जो है ई वेस्ट को डंप किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पूरी दुनिया में इतना जो ई वेस्ट है वो डंप किया गया है। क्वेश्चन है पूरे विश्व की आबादी में कैसे चेंजेस आ रहे हैं, इसको लेकर एक रिपोर्ट है जिसका नाम है वैश्विक आबादी की स्थिति 2020, state of world population 2020 report किसके द्वारा जारी की गई है? तो चूंकि ये पॉपुलेशन से रिलेटेड है इस वजह से जाहिर सी बात है यूनाइटेड नेशन का ये ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड, इसके द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है जिसका नाम है स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2020। ठीक है, इसके द्वारा जारी किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर एक बहुत ही शानदार, इस क्वेश्चन को मैं कहूँगा very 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 important question. ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि ये जो रिपोर्ट है जिसको अभी, अ, क्वेश्चन किया था हम लोगों ने, state of the world population 2020 report के अनुसार पूरे विश्व में लापता होने वाले महिलाओं की संख्या में भारत कौन से स्थान पर आता है? यानी कि पूरे विश्व में जो महिलाएं किसी भी कारणवश लापता हो गई हैं उस मामले में भारत पूरी दुनिया में दूसरे स्थान पर आता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि पूरे विश्व में जो लापता महिलाएं हैं उस मामलों में संख्या के मामले में भारत दूसरे स्थान पर आता है। इस मामले में भारत से पहले चीन का नाम आता है, यानी कि चाइना इस लिस्ट में पहले स्थान पर है और दूसरे स्थान पर आता है इस लिस्ट में भारत। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा।
फिर अगला क्वेश्चन आपको दिख रहा है। <clears throat> क्वेश्चन है state of the world population 2020 report के अनुसार पूरे विश्व में पिछले 50 वर्षों में लापता महिलाओं की संख्या कितनी है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर 14.26 करोड़, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। पिछले 50 वर्षों में लापता महिलाओं की जो संख्या है वो है चौदह दशमलव दो छः करोड़, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इस दौरान अब अगर हम लोग सिर्फ भारत की बात करें तो भारत में पिछले 50 वर्षों के दौरान चार दशमलव पाँच आठ करोड़ महिलाएँ लापता हुई हैं। पूरे विश्व में कितनी हुई थी? 14.26, चौदह दशमलव दो छः करोड़, और सिर्फ भारत में 4.58 करोड़ महिलाएँ जो हैं वो लापता हुई थी। और ये चीन में पिछले, चीन की अगर बात करी जाए तो चीन में पिछले 50 वर्षों में 7.23 करोड़ महिलाएँ लापता हुई हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs पर अभी ऑफर भी चल रहा है जिसमें कि आप तीन-तीन महीने का बंच हमसे परचेज कर सकते हैं। जैसे कि अभी आपके पास में जुलाई, अगस्त और सितंबर का ऑफर पीडीएफ आपको नीचे दिख रहा होगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उसको खरीद सकते हैं। इसके बाद में देखो हम लोग अभी जून महीने के क्वेश्चंस कर लिए हैं, अब हम लोग अगस्त महीने के जो इंडेक्स वाले क्वेश्चन हैं उनको करेंगे, और थोड़े से जुलाई के हम लोग कर चुके हैं, जून वाले भी करेंगे। अभी हम लोग अगस्त के मंथ पर चलते हैं। देखो अगस्त में एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन ये बना था अमूल डेयरी के ऊपर। अमूल जिसका आप दूध पीते हो, चॉकलेट खाते हो, अमूल को लेकर एक बहुत अच्छा प्रश्न बना था कि अगस्त 2020 में एक रैंकिंग जारी की गई थी जिसका नाम था Robo Banks global top 20 dairy companies की लिस्ट में अमूल कंपनी को पहली बार शामिल किया गया है, इसको कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो आंसर हो गया था 16। आपको पता होना चाहिए कि पहली बार पूरी दुनिया की टॉप 20 डेयरीज की लिस्ट में भारत की कोई एक डेयरी कंपनी शामिल हुई है और उसका नाम है अमूल। अमूल को 16वां स्थान प्राप्त हुआ था और ये जो रैंकिंग है इसको रोबो Bank के नाम, नाम से जाना जाता है। इसके बाद में क्वेश्चन बना था कि फॉर्च्यून मैगजीन जो है उसके 40 अंडर 40 की लिस्ट में ईशा अंबानी और आकाश अंबानी को किस श्रेणी के तहत स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये फॉर-, फॉर्च्यून मैगजीन क्या करता है, 40 अंडर 40, ठीक है, 40 अंडर 40 की लिस्ट में यानी कि 40 लोगों की लिस्ट बनाता है जो कि 40 साल से कम एज के हों और जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया हो। तो उसमें ईशा और आकाश अंबानी को टेक्नोलॉजी के फील्ड में शामिल किया गया है, क्योंकि जो, जो रिलायंस का जियो है, रिलायंस जियो, इसको लॉन्च करने में इनकी अहम भूमिका रही है। इस वजह से टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में ईशा और आकाश अंबानी को स्थान प्राप्त हुआ है।
दोस्तों इसी प्रकार से पूरी दुनिया में जो इनोवेशंस हो रहे हैं उसको लेकर भी एक इंडेक्स बना है कि global innovation index, global innovation index 2020 में भारत कौन से स्थान पर आया है? तो आंसर हो जाएगा इस इंडेक्स में भारत 48वें स्थान पर आया है। ऑप्शन नंबर देखकर इसको आप टिक कर देना। इसके बाद में एक क्वेश्चन बना है T H E Times Higher Education. T H E का मतलब होता है Times Higher Education. World University ranking 2021 में टॉप 350 में भारत की किस यूनिवर्सिटी को शामिल किया गया है? तो आंसर हो जाएगा आईआईएससी बेंगलुरु को शामिल किया गया है। आईआईएससी बेंगलुरु इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें देखो आईआईएससी को बेंगलुरु को शामिल किया गया है। इसी प्रकार से एक रैंकिंग है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंट में मैंने आपको बताया यूपी में कई एग्जाम्स में पूछा गया है। क्वेश्चन है कि बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान, जिसको ब्रैप नाम से जानते हैं, BRAP ranking of states for 2018 and 19 के लिए किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो business ex reform action plan में आंध्र प्रदेश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन देखकर इसको टिक कर देना। इसी प्रकार से ब्रैप 2019 रैंकिंग में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो दिल्ली जो है सबसे अच्छा प्रदेश है केंद्र शासित प्रदेशों में जिसने इसमें परफॉर्म किया है। उसके बाद में पूरे दुनिया में सड़क नेटवर्क के मामले में भारत दुनिया में कौन से स्थान पर आया है? तो सड़क नेटवर्क के मामले में भारत पूरी दुनिया में सेकंड पोजीशन पर आया है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अब हम लोग जून महीने के जून महीने के कुछ क्वेश्चंस का रिवीजन करते हैं, सो that देखो सभी महीनों का अगर मिक्सअप में रिवीजन होता रहता है तो हर एक मंथ हमारे टच में रहेगा। तो हम लोग देखो जुलाई कर चुके हैं, अगस्त का कुछ कर लिया है, अब हम लोग जून की तरफ चलते हैं। दोस्तों आ, मछली उत्पादन के मामले में एक रिपोर्ट जारी की गई थी। क्वेश्चन क्या बनेगा, केंद्रीय समुद्री मत्स्य संस्थान CMFRI के द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018 की तुलना में समुद्री मछली उत्पादन 2019 में कितने प्रतिशत बढ़ गया है? तो 2018 की तुलना में जो डेटा देखा गया है उसके अनुसार 2.1% का इंक्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिला है समुद्री मछली के उत्पादन में। 2018 के कंपैरिजन में 2.1% का इंक्रीमेंट 2019 में देखा गया है। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको पता रखना है। साथ ही साथ में और भी फैक्ट्स दे रखे हैं जिसको आप लोग पीडीएफ परचेज करके पढ़ सकते हैं।
अब इसी रिपोर्ट में 2019 की रिपोर्ट के अनुसार मात्रा के आधार पर मछली उत्पादन में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर आया है? तो अगर हम लोग क्वांटिटी की बात करी जाए तो क्वांटिटी के मामले में आप विश्वास नहीं मानेंगे, तमिलनाडु इसमें पहले स्थान पर आया है। हालांकि पश्चिम बंगाल का नाम भी और गुजरात का नाम भी आसपास में रहता है, लेकिन इस बार तमिलनाडु ने बाजी मार ली है 2019 के आंकड़ों के अनुसार। तो इसमें अगर तीनों देखें टॉप के तीन राज्य कौन से हैं जहां पर क्वांटिटी के आधार पर सबसे ज़्यादा मछलियां पकड़ी गई हैं, मछलियों का उत्पादन हुआ है, तो आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। मैं आपको बता चुका हूं पहले स्थान पर है, गुजरात यहाँ पर दूसरे और केरला यहाँ पर तीसरे स्थान पर आता है। दोस्तों किसी भी देश पर अगर कोई रिस्क आता है तो वो इसको किस प्रकार से मैनेज करता है, इसको बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट इंडेक्स। ठीक है, किसी भी देश पर अगर कोई रिस्क आता है तो वो उसको किस प्रकार से मैनेज करता है, जिसको बोलते हैं रिस्क मैनेजमेंट इंडेक्स। तो इस इंडेक्स में दोस्तों एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको इन्फॉर्म के नाम से जानते हैं, उसके द्वारा रिस्क इंडेक्स 2020 में भारत कौन से स्थान पर आया है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत इस लिस्ट में ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इकतीसवें स्थान पर आया है किसी भी रिस्क को मैनेज करने के मामले में। तो रिस्क इंडेक्स में भारत इकतीसवें स्थान पर आया है। इस रिपोर्ट को यूरोपियन यूनियन के अधीन काम करने वाली एक ऑर्गेनाइजेशन, जो कि एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, इनफॉर्म, इनफॉर्म के द्वारा जारी किया गया है और रिपोर्ट का पूरा नाम है Inform report 2020 shared evidence of for managing crisis and disaster. इसके तहत इसको लॉन्च किया गया, गया है। तो इसमें भारत की रैंक कितनी है? 31। अगर हम, हम लोग इसमें टॉप के तीन देश की बात करी जाए तो आंसर हो जाएगा सोमालिया इसमें पहले स्थान पर आया है, दूसरे स्थान पर सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिकन आया है, तीसरे पर साउथ सूडान और यमन, और चौथे इकतीसवें स्थान पर आया है इसमें भारत, जो कि आपको याद रखना है। दोस्तों कंटेंट बहुत ही शानदार है, आपको एक भी क्वेश्चन हमारे पीडीएफ से बाहर नहीं आएगा। इसमें आप देख सकते हैं ग्राफिक्स भी ऐड कर दिया गया है कि रिस्क भारत की जो रैंक है इस इंडेक्स में वो है 31। इन्फॉर्म ने इसको जारी किया है और ये इसका फोटो आप देख सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कि global real estate transparency index, जिसको ग्रीटी के नाम से जानते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिछले साल जब इसकी रैंक आई थी तो एग्जाम में कई बार पूछा भी गया था। तो ग्रीटी नाम से ये जो इंडेक्स है जिसका नाम है global real estate transparency index, यानी कि रियल एस्टेट के मामले में किस देश में कितनी ट्रांसपेरेंसी है, इस मामले में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चौंतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा थर्टी फोर्थ, यानी कि चौंतीसवां स्थान यहाँ पर भारत को प्राप्त हुआ है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देखेंगे भारत की रैंक जो है वो है चौंतीस, किसमें है? Global real estate transparency index 2020 में भारत की रैंक आई है चौंतीस, तो थर्टी फोर भारत की रैंक है यह, ये एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अब चूंकि दोस्तों भारत की रैंक इसमें चौंतीस है, आपसे पूछा जा सकता है कि टॉप के तीन देश कौन-कौन से हैं, तो यूके को इसमें पहला स्थान मिला है, अमेरिका को इसमें दूसरा स्थान मिला है, ऑस्ट्रेलिया इसमें तीसरे स्थान पर आया है। भारत को इसमें रैंक मिली है चौंतीस। ट्रांसपेरेंसी इंडेक्स है जो कि, आ, आ, उस रियल एस्टेट के मामले में डेटा को शेयर करता है। इसके बाद में एक रिपोर्ट है जिसमें कि कैंसर के बारे में प्रिपेयर्डनेस फैलाई गई है। क्वेश्चन क्या बनेगा वो समझते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में cancer preparedness in Asia Pacific नाम से रिपोर्ट में किसके द्वारा जारी की गई है, तो आंसर हो जाएगा इसको हाल ही में ई आई यू के द्वारा जारी किया गया है। ई आई यू का मतलब होता है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि कैंसर के मामले में, कैंसर को हैंडल करने में कौन सा देश कितना प्रिपेयर्ड है, इसको लेकर ये इंडेक्स जारी किया गया है। तो cancer preparedness index in Asia Pacific इस लिस्ट में भारत जो है ये, ये जो रैंक रिपोर्ट है इसको E I U economist intelligence unit के द्वारा इस रिपोर्ट को हाल ही में जारी किया गया है। अब इसमें देखो, आ, आ, लिखा है कि इस देश, इस रिपोर्ट में दस एशिया पैसिफिक देशों को शामिल किया गया है। अब अगर इसमें देखें रैंकिंग के बारे में कि कैंसर प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर आता है, तो इसमें भारत जो है आठवें स्थान पर आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर चूंकि इस रिपोर्ट को ई आई यू के द्वारा जारी किया गया है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा, जिसका हेडक्वार्टर यूके में स्थित है। इसके सीईओ हैं रॉबिन ब्यू, ये भी आपको याद रखना है। साथ ही साथ में वर्ल्ड कैंसर डे किस दिन मनाया जाता है? ये हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है। इस बार चार फरवरी दो हज़ार बीस को मनाया गया था। इसके बाद में दोस्तों ये वाला जो क्वेश्चन है ये जून महीने का क्वेश्चन है और मैं अभी आपको बता देता हूँ, this is most important question, most important question है। इसमें क्या है, all India tiger estimation, all India tiger estimation के चौथे संस्करण ने दुनिया के सबसे बड़े कैमरा ट्रैप वन्य जीव सर्वेक्षण के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है।
सर्वेक्षण का चौथा चक्र किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो इसका पूरा मतलब समझो पहले। इसमें क्या हुआ है कि एक जंगल, बहुत बड़े जंगल में बहुत सारे कैमरे लगाए गए थे और इसमें क्या किया गया था कि इसमें टाइगर का जो एस्टिमेशन है, कितने टाइगर वहाँ पर उपस्थित हैं, इसको लेकर एक एस्टिमेशन किया गया था। तो कैमरा ट्रैप जो ये पूरा बनाया गया है, जिसको हाल ही में गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया है, यह जो सर्वेक्षण है ये वर्ष 2018 में स्टार्ट किया गया था या शुरू किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा कि 2018 में इसको आयोजित किया गया था। इसके मामले में श्री प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा एक ट्वीट भी किया गया था, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि इसी इनके प्रोग्राम को, इस प्रोजेक्ट को गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया है। तो ये इसको देखेंगे। अब इससे जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स भी हमें पता होने चाहिए, जैसे कि यह दुनिया का सबसे बड़ा सर्वे था जो कि एक लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में किया गया था। तो ये डेटा आप एग्जाम में याद रखेंगे, अपने आप में ये भी क्वेश्चन के अंदर में आपको क्वेश्चन मिल रहा है। यह जो सर्वे है ये वर्ष 2018 में किया गया था। इसके लिए 26,760 स्थानों पर कैमरे लगाए गए थे। इसमें वन्य जीवों के 3.5 करोड़ फोटो लिए गए हैं। देश में बाघों की अनुमानित जो संख्या आई है वो आई है 2967, याद रखना है। अगर आपसे कोई पूछे इस समय देश में हाल ही में रिलीज की गई रिपोर्ट के अनुसार बाघों की संख्या कितनी है, तो 2967, ये पूरे देश में बाघों की संख्या है। फिर एक क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ ये एग्जाम में पूछी गई है हाल ही में। भारत में वैश्विक बाघों की संख्या का लगभग 75% निवास करते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद में है कि भारत के द्वारा 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में बाघों की संख्याओं को 2022 तक दोगुनी करने का संकल्प भी लिया गया था। ठीक है, तो आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन में क्या बनता है। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन 2018 से 19 के डेटा के अनुसार भारत में टाइगर्स की जो संख्या है वो कितनी है? मैं आपको बता चुका हूँ, अभी थोड़ी देर पहले बताया है 2967। ठीक है, लगभग 3000 के पास में ये संख्या है, इससे आपको याद भी रहेगा। पूरा 3000 नहीं है लेकिन 3000 के आसपास में है। ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाने के चांसेस हैं कि भारत में जो टाइगर्स की संख्या है वो है 2967, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2006 में 1411 थे, 10 में 1706, 14 में बाईस सौ छब्बीस और 2018 में जो इसकी संख्या है वो है 2967।
दोस्तों, अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो कि आपके सितंबर और अक्टूबर महीने से रिलेटेड हैं, जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ में अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही साथ में इस पीडीएफ को परचेज़ करना भी ना भूलें। अब कुछ रैंक और इंडेक्स वाले क्वेश्चंस को हमने इस लिस्ट के फॉर्मेट में रखा है, इसको हम लोग रिवीजन करेंगे। पहला प्रश्न क्या बनेगा कि defence production, defence production and export promotion 2020 के अनुसार वर्ष किस वर्ष तक पाँच बिलियन डॉलर निर्यात का लक्ष्य रखा गया है। देखो, इस समय आत्मनिर्भर भारत अभियान चल रहा है, जिसके तहत जो हमारा डिफेंस के क्षेत्र का प्रोडक्शन है इसको 2025 तक का लक्ष्य रखा गया है कि 2025 तक हम 5 बिलियन डॉलर निर्यात जो है अचीव कर लेंगे। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से फ्यूचर ब्रांड इंडेक्स 2020 में दुनिया के सबसे बड़े ब्रांड की लिस्ट में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड कौन से स्थान पर आया है? तो पूरी दुनिया के मामले में रिलायंस जो है दूसरे स्थान पर आया है सबसे बड़े ब्रांड्स की लिस्ट में। क्वेश्चन बनेगा, हुरून ग्लोबल यूनिकॉर्न लिस्ट 2020 में भारत की रैंक आई है चौथी। भारत की रैंक जो है हुरून। दोस्तों, फोर्ब्स की तरफ से एक लिस्ट जारी की गई थी जिसमें कि फोर्ब्स के पेड एक्टर्स की लिस्ट जो 2020 की है उसमें डॉन जॉनसन जो है ये पूरे वर्ल्ड में पहले स्थान पर आए हैं और सबसे ज़्यादा महंगे एक्टर की लिस्ट में पहले स्थान पर आते हैं। इस लिस्ट में एकमात्र भारतीय अभिनेता जिनको शामिल किया गया है उनका नाम है अक्षय कुमार, जिसको शामिल किया गया है। क्वेश्चन बनेगा कि आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा जारी की गई अमृत योजना में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो उड़ीसा इसमें पहले स्थान पर आया है। दोस्तों, I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, जिसमें कि हम लोग मिक्सअप रूप में क्वेश्चंस किए थे, जिसमें कि हमने जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर के बहुत ही शानदार रैंक और इंडेक्स वाले क्वेश्चन किए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं ऐसे वीडियोस में और बनाऊं तो कमेंट करके बताना ना भूलें।